ऐसे समर्णिस कुमार और आप देख रहे हैं सब्सक्राइब नहीं तो आप जानते हैं शुटियो में रोजनायने तरी वीडियो लाता रहता है तो पिछली वीडियो मैंने आपको बताया था कि कैसे आपने AdSense अकाउंट को कैंसल कर सकते हैं कैसे इसको डिलिट कर सकते हैं तो वहीं मैं इस विडियो के अंदर आपको बताने वाला कांट पर यहां पर आने के बाद यहां पर आपको अपना एकांट ओपन करना तो गुगल एटसएंस अकाट जैसे आप सर्च मारते हो तो आप सकी शाइट आप पहुँन जाते हो तुप इस तरीकी की शायट के अंदर आप लॉगिन कर जाओगे अपने आईडी के साथ में जैसे कि दैसे तो आप देख सकते हो यहाँ पर मेरा Google Adsense account जो है कि वह close हो चुका है तो नीचे मेरे को वहीं आपको दिखाई देगा Google Adsense के जिन से reds में red highlighted है यहाँ पर the Adsense account link to this Google account is closed उसकी के नीचे आपको दिखाई देगा request account reactivation the Adsense program policy apply and his account will go through the standard approval process again send a new application with a different Google account instead accessing your closed account तो अगर आपने इस account को ट्रेट कर रखाया जान बुसकी डिलीट किया हुआ किसी कारण के कारण किसी चीज की कारण तो इसने सीदा सीदा बतार रखा send a new application with a different Google account instead accessing your closed account तो आप दूसरे account जो से Gmail ID या फिदूसरे किसी ID से आप दूबारा से अच्छान बना सकते हैं लेकिन आपके पुरान ने जितने भी अकाउंट वो खोने चाहिए अदर वाइस क्या करेगा आपको अच्छान को क्या करेगा वह एक्टिवेट नहीं करेगा वहीं सीकर रिक्वेस्ट अकाउंट एक्टिवेशन के नीचे आपको दिखाए देगा दैट सेंस प्रोग्राम पॉलिसी एंड इस एकाउंट विल को थूद इस्टेंडन अप्रोवल प्रोसेस अगें मतलगी जैसे आप प्रोब्लम थी तो अगर कोई ऐसी प्रोब्लम नहीं दिखा देती तो आप पर क्या करता है वह और तो मैं इसका एक्टिवेट करते हो तो मैры इस वह ऐसेंस अकाउंट के पर इंपक्र पड़ेगा और हो सकता है कि वह अच्छी लगी होगी और आपको पलच लगी होगी कि आपने वीडियो कैसे अपने अच्छी कर सकते हो और कैसे उसका यूज कर सकते हो दुबारा अगर आपने उसको डिलिट कर दिया है सब्सक्राइब करें स्मार्ट टेक वीडियो को असाथ ही दवाए वैल आइकोन को तक ही हमारे जितने वीडियो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें